Gajanan Madhav Muktibodh, तार सप्तक के प्रथम कवि। तार सप्तक से उनके बारे में कुछ शब्द। 1917 में ग्वालियर में जन्म, 35 में साहित्य लेखन शुरू हुआ, 38 में बीए पास किया और 39 में विवाह। नौकरियाँ पकड़ता छोड़ता रहा। शिक्षक, पत्रकार, पुनः शिक्षक, सरकारी और गैर सरकारी नौकरियाँ, निम्न मध्यवर्गीय जीवन, बाल बच्चे, दवा दारू, जन्म मृत्यु। जीवन की यादगार घटनाओं में उनकी लिखी पुस्तक भारत इतिहास और संस्कृति का उल्लेख आता है। मध्य प्रदेश सरकार ने पहले इसे पाठ्य पुस्तक के रूप में स्वीकारा और बाद में लोक सुरक्षा कानून के अंतर्गत अवैध घोषित कर दिया। पर्चेबाजी हुई, आंदोलन हुए, पुस्तक की होली भी जलाई गई। मुक्तिबोध प्रगतिवाद के मुख्य कवियों में से हैं, बहुत लोकप्रिय और सम्मानित कवियों में हैं। 11 सितंबर 1964 को एक लंबी बीमारी के बाद उनका देहांत हो गया। वे मात्र 44 वर्ष के थे। मुझे कदम कदम पर चौराहे मिलते हैं, बाहें फैलाए। एक पैर रखता हूँ कि सौ राहें फूटती। मैं उन सब पर से गुजरना चाहता हूँ। बहुत अच्छे लगते हैं उनके तजुर्बे और अपने सपने, सब सच्चे लगते हैं। अजीब सी अकुलाहट दिल में उभरती है। मैं कुछ गहरे में उतरना चाहता हूँ, जाने क्या मिल जाए। मुझे भ्रम होता है कि प्रत्येक पत्थर में चमकता हीरा है, हर एक छाती में आत्मा अधीरा है, प्रत्येक सस्मित में विमल सदा नीरा है। मुझे भ्रम होता है कि प्रत्येक वाणी में महाकाव्य पीड़ा है। पल भर में मैं सब में से गुजरना चाहता हूँ। इस तरह खुद को ही दिए दिए फिरता हूँ। अजीब है जिंदगी, बेवकूफ बनने की खातिर ही सब तरफ अपने को लिए लिए फिरता हूँ। और यह देख देख बड़ा मजा आता है कि मैं ठगा जाता हूँ। हृदय में मेरे ही प्रसन्न चित्त एक मूर्ख बैठा है, हंस हंस कर अश्रुपूर्ण मत्त हुआ जाता है कि जगत स्वायत्त हुआ जाता है। कहानियाँ लेकर और मुझको कुछ देकर ये चौराहे फैलते, जहाँ जरा खड़े होकर बातें कुछ करता हूँ, उपन्यास मिल जाते।
पता नहीं कब कौन कहाँ किस ओर मिले, किस साँझ मिले, किस सुबह मिले। यह राह ज़िंदगी की जिससे जिस जगह मिले है ठीक वही, बस वही अहाते मेहंदी के, जिनके भीतर है कोई घर, बाहर प्रसन्न पीली कनेर, बरगद ऊँचा, जमीन गीली, मन जिन्हें देख कल्पना करेगा जाने क्या। तब बैठ एक गंभीर वृक्ष के तले टटोलो मन, जिससे जिस छोर मिले कर अपने अपने तप्त अनुभवों की तुलना, घुलना मिलना। यह सही है कि चिलचिला रहे फासले, तेज दोपहर भूरी सब ओर गरम धार सा रेंगता चला, काल बांका तिरछा। पर हाथ तुम्हारे में जब भी मित्रता का हाथ, फैलेगी बरगद छाह वही, गहरी गहरी सपनीली सी, जिसमें खुलकर सामने दिखेगी उरस प्रशा, स्वर्गीय उषा, लाखों आँखों से गहरी अंतःकरण तृषा तुमको निहारती बैठेगी। आत्मीय और इतनी प्रसन्न मानव के प्रति, मानव के जी की पुकार जितनी अनन्य, लाखों आँखों से तुम्हें देखती बैठेगी वह भव्य तृषा, इतने समीप जो लाली भरा पास बैठा हो, आसमान आंचल फैला, अपनेपन की प्रकाश वर्षा में रुधिर स्नात हंसता समुद्र अपने गंभीरता केविरुद्ध चंचल होगा। मुख है कि मात्र आँखें हैं वे आलोक भरी, जो सतत तुम्हारी थाह लिए होती गहरी, इतनी गहरी कि तुम्हारी थाहों में अजीब हलचल, मानो अनजाने रत्नों की अनपहचानी सी चोरी में धर लिए गए, निज में बसने कस लिए गए। तब तुम्हें लगेगा अकस्मात। ले प्रतिभाओं का सार, स्फुलिंगों का समूह, सबके मन का जो बना है एक अग्निव्यूह अंतस्थल में, उस पर जो छाई है ठंडी प्रस्तर सतहें, सहसा कांपी, तड़की, टूटी और भीतर का वह ज्वलत कोश ही निकल पड़ा। उत्कलित हुआ प्रज्वलित कमल। यह कैसी घटना है कि स्वप्न की रचना है। उस कमल कोश के पराग स्तर पर खड़ा हुआ सहसा होता प्रकट एक वह शक्ति पुरुष जो दोनों हाथों आसमान थामता हुआ आता समीप, अत्यंत निकट, आतुर, उत्कट, तुमको कंधे पर बिठला ले जाने किस ओर, न जाने कहाँ व कितनी दूर।
फिर वही यात्रा सुदूर की, फिर वही भटकती हुई खोज भरपूर की, कि वही आत्मचेतस अंतः संभावना जाने किन खतरों में जूझे जिंदगी। अपनी धक धक में दर्दीले फैले फैलेपन की मिठास या निस्वात्मक विकास का युग, जिसकी मानव गति को सुनकर तुम दौड़ोगे प्रत्येक व्यक्ति के चरण तले जनपथ बनकर। वे आस्थाएं तुमको दरिद्र करवाएंगी कि दैन्य ही भोगोगे, पर तुम अनन्य होगे, प्रसन्न होगे। आत्मीय एक छवि तुम्हें नित्य भटकाएगी, जिस जगह जहां जो छोर मिले ले जाएगी। पता नहीं कब, कौन, कहाँ, किस ओर मिले। vichar aate hain, लिखते समय नहीं, बोझ ढोते वक्त पीठ पर, सिर पर उठाते समय भार, परिश्रम करते समय। चांद उगता है, वह पानी में झलमलाने लगता है, हृदय के पानी में। vichar aate hain लिखते समय नहीं, पत्थर ढोते वक्त, पीठ पर उठाते वक्त बोझ, सांप मारते समय पिछवाड़े, बच्चों की नेकर फचीरते वक्त। पत्थर पहाड़ बन जाते हैं, नक्शे बनते हैं भौगोलिक, पीठ कच्छप बन जाती है, समय पृथ्वी बन जाता है।